विस्तोकर्मा इंजिरिंग ड्राइंग क्लासेज फ्लाई नगर दुर्ग में आप सभी का स्वागत है हम मेकेनिकल मसीन ड्राइंग से वीडियो बनाएंगे विस्तोकर्मा इंजिरिंग ड्राइंग क्लासेज के वीडियो को सिर्फ रिप्रेंस परपस के लिए ही छातर यूज़ करें या सला दी जाती है डिटेल ड्राइंग से एसेब्ली ड्राइंग बनाने के तरीके पर हम बात करते हैं कि जिस सुस्यीन पार्ज को या सीन का डिटेल दिया हुए है उसमसीन का पूर्ण जान कारी ले हैं कि उसका उप्योगिता किया है वो किस तरह से पार्ज करता है numa तर फिटेल करता है सभी पार्ज के internet and external features के अज़ए में जान ला है हम एक suitable scale चूज़ करें जैसे full scale 1 to 1 या 1 to 2 या 1 to 100 या इस तरह से जो scale हम select कर जाए हम overall dimensions हो पूरे machine drawing या assembly drawing में दिखा सके हैं इसके लिए proper space होना चाहिए जिससे dimension के साथ साथ उनके जो notes भी हम जड़क के साथ से लिख सके हैं first of all assembly drawing को जब draw करते हैं तो उसमें front view को ही choose करना चाहिए उसके बाद उसके side view या top view जो और सकता निसार हो या करने से हमें उस machine का या उस machine drawing का समझने में आसानी होगे हमें पूरे जो assembly drawing हैं उनके overall dimension और parts का जो number और भी draw कर सकते हैं या निर्भर करता है कि आपके को आपके teacher किस तरह से उच्छे हैं prepare part list या भी जरूरी है लेकिन या आपके questions के उपर निर्भर करता है आज के वीडियो का subject mechanical machine drawing से steam stop wall का है मैंने इसके पुर्व में आपको बताया कि detail drawing से assembly drawing बनाते वक्त उस machine का या उस machine parts का उपयोगिता तथा उसके जुड़ने वाले सभी parts का उपयोग तथा उसका dimension mapping, operational mapping ये सब जान लें तब हम assembly drawing बनाने के तरफ बढ़ेंगे तो हमें आसानी हो उसी संदर में आईए अब हम steam stop wall क्या है उसके क्या-क्या parts है और उन parts का function क्या है उसके बारे में जान लें यह देखिए यह stream wall है इधर आया pictorial view का full sectioning view है यहां से stream enter होती है और इधर से out होती है यह इसको block करने के लिए यह wall लगा है इस wall को proper sit हो और रखेंगा है stream लिखना होती है लेखिए बगल में यह wall seat है और यह wall इस spindle के साथ जो spindle इसको up down करेगा यह close or open करेगा उससे जोडने के लिए यह collar है इस body के ऊपर ऊपर यह cover लगा हुआ जो stud से tight है इस cover के अंदर में जी देखिए packing है कि किस्ती महां से निकल ला जाए और इस packing को tight करने के लिए देखिए यह gland है यह gland लगा हुआ है यह कहां नट है एक stud से यहां tight है एक stud यहां नट है जो यह इसको दबा के रखता है यह gland प्रापर अपनी जगा पर है इस cover से यह जो collar listed दो लगे हुए है इसमें एक bridge रहता है यह bridge के अंदर thread रहता है इस thread के वज़ा से ही इसका thread और spindle के thread एक दूसरे से match करते है जब हम handle wheel को घुमाते हैं तो यह thread bridge महोने के वैसे उपर नीचे होता है और इस wall को उपर नीचे करता है आएए अब stream stop wall का एक problem लेकर के assembly drawing कैसे draw किया इस पर हम बात करते है problem figure shows the detail of stream stop wall, assemble the part and draw to the suitable scale full sectional view from the front and view from the top जैसे हमने बात किया कि एक body है, body के उपर cover है cover के उपर bridge cover है, उसको collar stud से जोड़ा गया है अंदर में valve है, valve के बगल में valve seat है इस तरह से जो हमने वह देखा है, वैसे ही अब आई देखिए पहला एक body, ये body है, body ये देखिए इसका front view, full sectioning है ये top view है, half sectioning है, बना ओए इस body के उपर cover, ये एक cover, ये top view है, ये front full sectional view इसको यहाँ पर देखिए dimension में पिका ख्याद रखना है कि यहाँ से यहाँ तक का dimension, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक का dimension, ये वाला और ये 120 लिखा हुआ है, तो जब इसको आप fit करेंगे ये तो gland test के लिए है, और ये वाला जो है इसके उपर, ये यहाँ पर आके लगेगा, तो इसको देखेंगे आप तो बरबर इसका ये dimension इस पर match करेगा इस तरह से इसके उपर bridge, जब ये bridge लगाएंगे, bridge के अंदर बताया था, आपको अंदर पर thread रहेगा, जो stud को, stud के अंदर जो thread रहेगा, वो इसको उपर नीचे run करता है, इसका ये top view है ये आपका wall है, ये आपका wall seat है, ये wall seat देखें, बगल में आके support देता है, जिससे इसके support से इस्टिम नीचे निकलती है और ये उपर नीचे run होता है ये stud है, जो collar stud बोलते हैं, और ये इस bridge को और इस cover के बीच में जो जोड़ने का काम करता है ये देखिए wheel है, ये hand wheel जो है, ये strut में यहाँ पर लगेगा और जो ये जब हम इसको उपर नीचे करेंगे, इसको wheel को गुमाएंगे, तो ये उपर नीचे होगा और साथ में एक collar को, ये जो wall को उपर नीचे करेंगा इनका assembly drawing बनाने के लिए, first of all पहले इसको draw करेंगे, इसके उपर इस cover को रखिए, इसके अंदर इस जगाँ पर देखते जाईएगा, ये यहाँ पर wall fit होगा, इनके पूरे dimension को देखिए और इस wall चीक करेंगे, 5156, 5156, इसको बोगे dimension mapping, मतलब ये वाला area कहां set हो जाएगा इसके अंदर देखिए, ये 5125, ये देखिए 5125, यानि ये जो sit है, ये taper वाला, इसमें आ करके ये sit हो जाएगा, तो जिस तरह से इसके parts को, जो मोटी मोटा body है, body के उपर cover है, cover में जो stud नहाँ लग जाएगा, studs के साथ, इसके dimensions देखिए, 120, 120 पर जो होगा, ये 120, मतलब कि ये जो bridge का जो stud है, देखिए, 120 है, 120, यानि ये bridge वाला stud जो लगेगा, ये यहाँ लगेगा, ये यहाँ पर लगेगा, IC के उपर ये bridge आएगा, इस तरह से एक एक चीज को, एक एक dimensions को आपको mapping करते चले जाने हैं, हाँ, साथ को तुछ बता, बहुत सारे dimensions missing रहते है वह क्या होता है, जब हम major dimensions को drop कर दियाते हैं, तो वह meet कर जाते हैं, गुसरे से मिलने के वज़े से कुछ dimensions हमको locate हो जाते हैं, कुछ nut, bolt, washer, stud, इनके data calculate करके भी हम निकालते हैं, इसलिए कई बार क्या होता है, कि इनके जैसे M12 लिखा हुआ है, तो M12 मतलब metric thread diameter 12, इसका picture कर निकालना है, या कुछ तो हमको calculate करके निकालना परता है, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, कि आप जिस assembly drawing को बना रहे हैं, उसको parts को आराम से समझे लिए, उनके dimension mapping पहले कर लिए, उनका shape का mapping कर लिए, जिए, geometrical mapping कर लिए, कि कौन कहां fit होगा उसके बाद assembly drawing बनाएंगे तो आपको आसानी है, आईए, इस detailed drawing को assembly drawing कैसे बनाते हैं, मैं आपको बताता हूँ, देखी, ये मेरे पास आपको बताने के लिए कोई special device नहीं है, इसलिए मैंने कुसी detail drawing का है, उसको copy paste कर लिया है, जिससे मैं एक एक parts को जोड़ते चला जाओं और आपको बताता चला जाओं, आपको या करने की ज़रत नहीं है, क्योंकि आपके पास question paper रहता है, या book कर रहती है, या teacher के दोरा दिया हूँ सीट रहता है, जिससे इस detail drawing को आप देख सकते हैं, उसको देख के draw करते चले जाओं यहाँ एक लिए और बता दूँ कि मैं जो पूरी drawing को power point से बनाता हूँ, में दिया हुआ है, इसी drawing mentions को देख कर आप यहाँ, SMD drawing में copy कर दिएगा, आईए, अब हम बात करते हैं, first of all एक reference line के लिए, मैं यह देखिए, यह main body पहले बनाऊंगा, इसके लिए यह देखिए, यह जो center line ने draw किया गया, ओ reference line मैं ने draw किया, अब यह देखिए, यह side वाला यह line है, इसका half कर लिए देखिए, यहाँ से half half, यह देखिए, अब इस तरह से करके देखिए, पूरा, फिर इधर के side wall बनाया, फिर इधर के side wall बनाया, फिर इन नीचे के curve से बनाया, इसका आपको यह देखिए, यह dimension दिया हुआ है, कि center line से, यह आपको इतना arc लेना है, इसको arc कितना लेना है, यह देखिए, मैं एक एक करके आपको main body कैसे बनानी है, बता रहा हुआ है, पूरी, जैसा यह dimensions दिया हुआ है, जैसे जैसे यह आपको notes दिये हुए है, उन्ही dimensions को use करते हुए, आप यह main body को बनाये, उसके बाद यह देखिए, इसके अंदर, यह जो wall है, wall को मैं बनाया है, यह देखिए, जो wall दिया है, जैसा dimension है, उस dimensions के साफ से मैंने wall बनाया है, अब इस wall को, इस spindle को मैं fit कर रहा हूँ, इस spindle को मैंने fit कर दिया, यह देखिए, threaded portion है, जो इस collar को में जो thread रहेगा, उसको, इस में thread रहेगा, जो match करेगा, अब यह देखिए, यह मैंने cover का draw किया, cover के लिए जो stud है, उसको tight किया, यह देखिए, कि cover, cover में यह जो stud है, यह वाला stud, यह मैंने, से करके, इस body में, इस body में, मैंने इसको tight कर दिया, अब इसके अंदर में, यह जो gland वाला part है, यह देखिए, यह वाला part है, यह इसको मैंने draw किया, यह देखे यह ग्लैंड को यह यहां पर पार्ट इस तरह एक लैंड रहता अंदर में यह वाला और यह कवर जो रहता यह यहां पर बनता है ये bridge है कि bridge के अंदर thread रहता है यही thread इसको spindle को अब down करने मेचे मदब करता है तो पहनी इस bridge को बनाया है ये bridge जैसा dimension बोला है center से इतना इदर center से इतना इदर इसकी height ये दी हुई है ये उपर का taper वाला dimension दिया हुगा है अब इस bridge को इस bridge को इस cover के साथ इस spindle, इस stud से जोड़ा, वो मैंने draw कर दिया इसके बाद, या wheel, या wheel को मैंने draw किया ठीक, इस तरह से देखेंगे, या main body में मैंने या wall लगाया, wall में या stud लगाया stud के बाद से cover को tight किया, इस screw के through, उसके बाद या bridge बनाया, इस bridge को इस spindle color stud के through tight किया, उसके बाद इस spindle में या wheel लगाया आईए, अब हम इसका top view बनाते हैं, top view में भी आपके लिए बहुत आसान है क्योंकि already इस body का top view दिया हुआ, इस को बनाईए, इसमें इस cover को लगाईए, फिर इसको लगाईए, इसको लगाईए, इसके इसको लगाईए इसको लगाईए, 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 इसको ये वील का है, ये उपर से वील भी दिखेगा, तो ये कफर आपको डब जाएगा, इसमें देखिए ये वाला पार, ये यहाँ पर लग जाएगा, और ये जो साइड वाला, ये वाला, ये देखिए ये बन रहा है, तो ये आपको एक एक करके अजिम पहले ये, फिर इसके उपर है, फिर इसके उपर है, तो वील बड़ा है, वील की वज़ा से, इस वील की वज़ा से ये और ये बहुत सारी चीए दब जाएगा, तो इतने जादा डैस डैस में हो जाएगा, कि आप पूरा ड्राव नहीं कर पाओगे, इसलिए जो जो चीजा पॉसिबल हैं, जो ब लाइफ होना चालो हो जाता है, इसलिए फ्रन्ट व्यू और टॉप व्यू दोनों के बने होने से चातर को या टीचर को चेक कर रहे में असानी होता है, ये इसका मैचिंग है, ये इसका मैचिंग है, इस तरह से करक्या निकाल लेता है, आगे इसका हम सेक्शनल व्यू उता यह यहां से हमने काटा यह वाले पार्ट को फेक दिया और इधर से इस विई को देखे तो कैसा हैंचिंग होगा। यह द्री है और यह पुरी assembly drawing मैंने first angle projection में बनाई है यह full sectional from front है आये top view इस तरह से यह assembly drawing assembly drawing completely okay thank you